अगर आप उत्तर प्रदेश में देखें कि लगातार ये बात उठी कि भाई आपस में जो बड़े नेता हैं उनका तालमेल नहीं है, खराब है, बेहद।
करें, लगातार वो दौरा करते हुए भी नजर आ रहे हैं, पार्टी कार्यकर्ताओं से मुलाकात भी कर रहे हैं। कई
जनता पार्टी भी उन चीज़ों से उभरने की कोशिश कर रही है और देखा जा रहा है कि कांग्रेस भी कहीं ना कहीं अपने आप को मजबूत और स्थापित करने के लिए पूरी।
हरियाणा में विधानसभा चुनाव की सुगबुगाहट तेज होते ही अब भारतीय जनता पार्टी हाईकमान एक्शन में आ चुका है। जी हां, किन कैंडिडेट्स को चुनावी मैदान में उतारें, किसे चुनावी मैदान में टिकट दिया जाए जिससे कि पार्टी की जीत सुनिश्चित हो पाए, यह बयान दिया है पूर्व गृह मंत्री Anil Vij ने। आखिरकार क्या भारतीय जनता पार्टी को अपने वर्तमान विधायकों और जिनको टिकट देनी चाहिए उन नेताओं पर विश्वास नहीं रहा है? वर्ष 2019 में हुए विधानसभा चुनाव का हश्र भी कुछ इसी तरीके का रहा था, जिस वक्त भारतीय जनता पार्टी की तरफ से चुनावी मैदान में उतरने वाले तमाम दिग्गज महारथियों में Anil Vij और मनोहर लाल खट्टर को छोड़कर तमाम कैबिनेट के मंत्रियों को हार का सामना करना पड़ा था। ऐसे में अब 2024 के लोकसभा चुनाव की बारी है। बीजेपी हरियाणा में तीसरी बार सत्ता में वापसी करके हैट्रिक लगाना चाहती है, तो दूसरी तरफ कांग्रेस पार्टी भी यहां मजबूत वापसी के दावे करते हुए नजर आ रही है। इसके साथ साथ लोकसभा चुनाव के नतीजों ने कुछ चौंकाने वाले आंकड़े पेश किए हैं। तैंतालीस सीटों पर विधानसभा स्तर पर देखा जाए तो लोकसभा चुनाव के दौरान भारतीय जनता पार्टी को बढ़त मिलती हुई नजर आई, जबकि 48 सीटें कांग्रेस पार्टी अपने खाते में लाने में कामयाब रही। यानी कि जबरदस्त उछाल कांग्रेस पार्टी के वोट बैंक में देखने को मिला। ऐसे में क्या ये डर सता रहा है कि आगामी वक्त की राजनीति को साधने के लिए उन चेहरों पर दांव लगाया जाए जो कि पार्टी की जीत सुनिश्चित कर पाए? खुद प्रदेश अध्यक्ष मोहन लाल बड़ौली के भी चुनाव न लड़ने की खबर सामने आ रही है। सूत्रों के हवाले से मिली खबरों के मुताबिक मनोहर मोहन लाल बड़ौली यहां पर पूरे चुनाव प्रचार का जिम्मा संभालेंगे और पार्टी की गतिविधियों का संचालन करते हुए नजर आएंगे। अमन जी मेरे साथ मौजूद हैं। सर, क्या वाकई में बीजेपी हाईकमान असमंजस में 2019 वाली स्थिति में है, क्योंकि आठ मंत्री उस वक्त जो थे वो चुनावी मैदान में जो है हार गए थे। मनोहर लाल खट्टर, Anil Vij को छोड़ दिया जाए तो तमाम यहाँ पर जो बड़े दिग्गज चेहरे थे उनको हार का सामना करना पड़ा था। क्या ये डर सता रहा है कि वही हश्र फिर से ना हो जाए, कहीं nayab singh saini को हार का सामना ना करना पड़े?
देखिए, जाहिर बात है, क्योंकि अगर 19 की बात आप करें दिनेश, तो 19 में तो हालात बीजेपी की काफ़ी हद तक पक्ष में भी नजर आते थे। उनके पास 10 सांसद दिखाई पड़ते थे उस समय। इसके अलावा अगर देखा जाए तो चौदह में उनको पूरी तरह सत्ता में आने का मौका मिला पूरे बहुमत के साथ में। तो यानी कि कई सारी जो स्थितियाँ थी वो उनके कह सकते हैं फेवर में थी, उनके कब्जे में थी। लेकिन दो हज़ार चौबीस का चुनाव आते आते कई चीज़ों के मायने में कहा जा सकता है बीजेपी में बदलाव हुआ। आप देखिए कि यहाँ पर दस लोकसभा सीटों में से पाँच बीजेपी को मिलती है, पाँच चुनाव में पाँच सीटों पर उनको चुनाव में हार मिलती है। इसके अलावा आप देखिए जो कई बड़े नेता हैं, खासकर राव इंद्रजीत या Anil Vij या तमाम और नेता हैं, वो अपने ही कह सकते हैं कि पार्टी या आलाकमान से नाराज नजर आते हैं। ये भी बीजेपी के लिए कहीं ना कहीं बैकफुट पे आने की बात है। और सबसे बड़ी बात की जो जनता का भरोसा अब तक बीजेपी के ऊपर था, यानी कई मायनों में बीजेपी को सपोर्ट जनता का मिल रहा था, वो कहीं ना कहीं अब खत्म होता हुआ नजर आ रहा है। क्योंकि जिस तरह से एमएसपी के दाम हो, किसानों के साथ में ज्यादती हो, दिल्ली आना चाहते थे किसान, उनकी बैरिकेडिंग का मामला हो, आपने देखा भी चुनाव प्रचार के दौरान चाहे Anil Vij हो या और कोई बड़े नेता हो, सबको जिस तरह से गांव से खदेड़ा गया, लगातार उनके ऊपर कई तंज कसे गए, ये इस बात का सबूत है कि बीजेपी के लिए जो स्थिति 2019 या 2014 में थी, वो स्थिति 2024 में बनती हुई नजर नहीं आ रही। ऐसे में कांग्रेस पार्टी जो अपने आप को ये मौका देख रही है कि भाई सत्ता में आने का ये सुनहरा मौका है 10 साल के बाद, तो यहाँ पर वो हर एक पॉइंट पे कहीं ना कहीं काम करती हुई नजर आ रही है। आप देखिए deepender hooda कुछ दिनों पहले जब रैली कर रहे थे, बारिश में भीगते हुए लोगों से मुलाकात कर रहे, यानी कि ये बताना चाह रहे थे कि मैं आपकी सेवा में चाहे बरसात हो, जाड़ा हो, गर्मी हो, मैं आपके साथ खड़ा हूं। तो यहाँ पे कांग्रेस पार्टी कहीं ना कहीं अपने आप को मजबूत करने में लगी हुई है। वहीं बीजेपी के तमाम नेता बात तो कर रहे हैं, चाहे Anil Vij की बात करिए, चाहे nayab singh saini की बात करिए या बाकी और तमाम नेताओं की बात करिए कि भाई हम एकजुट हैं, लेकिन एकजुट होकर भी एक नजर नहीं आते। और यहीं पे बीजेपी के अंदर जो तिफरके हैं या एक तरीके से कहा जाए कि जो गुटबाजी है दिनेश जी, वो उभर कर सामने आती है।
आ, Anil Vij का सर ये बयान देना कि विचारधारा को फॉलो करने वाले और जिताऊ कैंडिडेट्स को मैदान में उतारेंगे, क्या कहीं असमंजस की स्थिति जो है 45 सीटें जीतने को लेकर बनती हुई दिखाई दे रही है?
देखिए, बिल्कुल विचारधारा की आपने बात की। दरअसल जाहिर बात है कि बहुत सारे, अगर आप उत्तर प्रदेश में देखें कि लगातार ये बात उठी कि भाई आपस में जो बड़े नेता हैं उनका तालमेल नहीं है, खराब है, बेहद कह सकते हैं कि नाजुक स्थिति में गुजर रहा है, इसीलिए बीजेपी का हशर वैसा हुआ। कुछ ऐसा ही हाल हरियाणा में भी हमने देखा कि वहां पर बीजेपी किसी तरह से पांच सीटें जीतने में कामयाब हो गई, लेकिन अगर आपको याद हो कि पांच सीटें तो कांग्रेस जीत गई, साथ में दो सीटों पर कांग्रेस आगे चल रही थी और अंतिम पायदान तक जाते हुए कांग्रेस पार्टी वो दो सीटें हार गई। तो ऐसे में आप ये मानकर चलिए कांग्रेस पार्टी ने कहीं ना कहीं बढ़त बना रखी थी। और यही बात कहने का Anil Vij कह रहे हैं कि जब तक विचारधारा यानी कि बीजेपी के ऊपर पूरी तरह से एतबार नहीं होगा, पूरी तरह से फेथ नहीं होगा, तब तक आप ये मानकर मत चलिए कि यहाँ पर बीजेपी कोई बहुत अच्छा प्रदर्शन करने वाली है। और ये बात इसलिए भी कही गई कि तमाम जो पार्टी के नेता हैं, जब तक एक झंडे के नीचे वो नहीं आएंगे, एक साथ बैठकर मंथन नहीं करेंगे, तब तक बीजेपी को बहुत फायदा मिलता हुआ नजर नहीं आएगा।
ठीक है, बिल्कुल, यहाँ से भारतीय जनता पार्टी के लिए मुश्किलें तो खड़ी हो सकती हैं। नाज़मीन मेरे साथ मौजूद हैं। नाज़मीन, किस तरीके से देखती हैं इस पूरे सियासी समीकरण को कि चौटाला जो है, ओम प्रकाश चौटाला, वो ये बयान दे रहे हैं कि तिरानवे साल मेरी उम्र है, 115 साल तक मेरी जिंदगी है, और इसके साथ साथ अब बीएसपी और इनेलो जो है मजबूत हो चुकी है, मजबूती के साथ सत्ता में वापसी करते नजर आएंगे। क्या चौटाला परिवार की एकजुटता की कोई यहाँ पर गुंजाइश नजर आती है?
देखिए, जिस तरीके से ओपी चौटाला ये दावा करते हैं कि अभी कम से कम वो 20-22 साल और जीते हुए नजर आएंगे, राजनीति में अपने कद को लगातार बढ़ता हुआ देखना चाहते हैं और जिस तरीके से इंडियन नेशनल लोकदल ने एक बार फिर से बहुजन समाज पार्टी के साथ गठबंधन किया है। इस गठबंधन के साथ जहां बसपा की तरफ से ये तय हो गया है कि अगर सरकार बनती है तो अभय चौटाला जो पार्टी के महासचिव हैं वो ही CM कुर्सी पर काबिज होते हुए नजर आएंगे। तो अभय चौटाला की बात करें, लगातार वो दौरा करते हुए भी नजर आ रहे हैं, पार्टी कार्यकर्ताओं से मुलाकात भी कर रहे हैं, कई कार्यक्रम में शामिल होते हुए भी दिखाई दे रहे हैं। इसी आधार पर अभय चौटाला ये भी कहते हैं कि बसपा के साथ गठबंधन तो हो गया है, कई और दलों को भी अपने साथ लाने की पूरी कोशिश करेंगे। जहां अभय चौटाला कई और दलों को साथ लाने की बात करते हैं, तो वहीं अजय चौटाला का वो बयान सामने आ जाता है जो आ, हाल फिलहाल में अजय चौटाला ने दिया था कि आ, हम पार्टी छोड़कर नहीं गए थे बल्कि हमें पार्टी से निष्कासित किया गया था, लेकिन अगर चाहें ओपी चौटाला तो हम वापसी करने के लिए तैयार हैं। यानी कि संकेत दोनों की तरफ से दिए जा रहे हैं कि गठबंधन हो सकता है। इसी आधार पर कहा जा रहा है कि जो 2018 के दौरान हमने वो तस्वीरें देखी कि इंडियन national लोकदल के साथ पूरा परिवार मौजूद था, लेकिन यही परिवार बिखरता हुआ नजर आता है। जननायक जनता पार्टी का गठन होता है और इस बीच में dushyant chautala भारतीय जनता पार्टी के साथ भी मिलते हैं। लेकिन अब ये तस्वीर है कि इंडियन national लोकदल के साथ तो बहुजन समाज पार्टी है, लेकिन इसी हरियाणा में जननायक जनता पार्टी अकेली है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के साथ गठबंधन टूटा, कांग्रेस पार्टी से उम्मीद है अभी तक कोई विचार नहीं किया जा रहा है। और वहीं अजय चौटाला का ये बयान देना इसी और इशारा करता है कि कहीं ना कहीं हो सकता है कि विधानसभा चुनाव में परिवार एक बार फिर से एक होता हुआ नजर आए।
संक्षेप में छोटा सा सवाल यहाँ पर मनीष से लेंगे, कांग्रेस पार्टी कितनी मजबूत हरियाणा में फिलहाल स्थिति में दिखाई दे रही है?
देखिए, जिस तरह से दिनेश यहाँ पर देखा जा रहा है कि विधानसभा चुनाव अब सर पर आ गया है बिल्कुल, तो ऐसे में भारतीय जनता पार्टी भी कहीं ना कहीं जिस तरह से लोकसभा चुनाव में बिखरती हुई नजर आई, nayab singh saini की कुर्सी पर खतरा मंडराता हुआ नजर आया, तो अब भारतीय जनता पार्टी भी उन चीज़ों से उभरने की कोशिश कर रही है। और देखा जा रहा है कि कांग्रेस भी कहीं ना कहीं अपने आप को मजबूत और स्थापित करने के लिए पूरी कोशिशें करती हुई नजर आ रही है। और लेकिन अब देखा जाए जिस तरह से मायावती भी हरियाणा के चुनाव में ताल ठोक चुकी हैं इनेलो के साथ, तो अब देखना होगा ये गठबंधन क्या यहाँ पर कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी दोनों को टक्कर देता हुआ नजर आ जी जी बिल्कुल, यहाँ पर देखा जा सकता है जिस तरह से यहाँ पर चुनाव की स्थिति बनती हुई नजर आ रही है, तो कांग्रेस भी लोकसभा चुनाव के बाद मजबूत होती हुई नजर आई है, क्योंकि उस दौरान जब यहाँ पर nayab singh saini की कुर्सी पर खतरा मंडराता हुआ नजर आया, Anil vij को लेकर यहाँ पर तमाम यहाँ पर बयान सामने आ रहे थे, तो कांग्रेस यहाँ पर बड़े बड़े दावे पेश करती हुई नजर आ रही थी।
कांग्रेस क्या टक्कर दे पाएगी?
और JJP और कांग्रेस कहीं ना कहीं यहाँ पर Anil vij और nayab singh saini को साधने का प्रयास करती हुई नजर आई। और बेशक यहाँ पर
कांग्रेस की बात कर रहा हूं मैं, यहाँ पर बीजेपी nayab singh saini को साधने की कोशिश कर रही है, कांग्रेस की बात कर रहा हूं।
जी बिल्कुल, तो वही बता रहा हूँ मैं कि यहाँ पर जिस तरह से nayab singh saini और यहाँ पर देखा जा रहा है जिस तरह से लोकसभा चुनाव में उनकी कुर्सी पर खतरा मंडराता हुआ नजर आया, कांग्रेस उनको कहीं ना कहीं अपने पाले में लेती हुई नजर आई और JJP भी कहीं ना कहीं उनका समर्थन करती हुई नजर आई। तो JJP और कांग्रेस उस दौरान दोनों साथ में खड़ी थी, लेकिन अब देखा जा रहा है जिस तरह से कांग्रेस फिर से मजबूत होती हुई नजर आ रही है, तो भारतीय जनता पार्टी का वर्चस्व धीरे धीरे कम होता हुआ जा रहा है।
ठीक है,
लेकिन अगर यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी अपने आप को मजबूत नहीं करती है तो बेशक हरियाणा के विधानसभा चुनाव में झटका लग सकता है।
हरियाणा के विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी को झटका लगता हुआ नजर आ सकता है। दीपेंद्र सिंह हुड्डा, भूपेंद्र हुड्डा लगातार जन यात्राएं कर रहे हैं। इसके साथ साथ दिग्गज नेत्री kumari selja, जो कि एससी वोट बैंक की एक बड़ी नेत्री मानी जाती है, हरियाणा की राजनीति में बड़ा चेहरा है और कांग्रेस पार्टी हाईकमान तक जबरदस्त पहुंच बताई जाती है। तो ऐसे में आने वाले वक्त में जिस तरीके से विधानसभा चुनाव का समीकरण तैयार हो रहा है, उसको देखते हुए कांग्रेस पार्टी जो है हरियाणा में सत्ता में वापसी के तमाम दरवाजे तलाश रही है। अब देखना यह होगा कि क्या कांग्रेस पार्टी 10 साल के सूखे को खत्म कर पाएगी और क्या भारतीय जनता पार्टी तीसरी बार सत्ता की यहां पर लहर चलाती हुई नजर आएगी। इस पूरे मुद्दे पर आपकी क्या राय प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। न्यूज रूम से इस खास कार्यक्रम में इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए SPN9news.